पढ़त यहां पर मिलती नजर आ रही है चुकि इसके बाद की कोई काउंटींग का राउंड नहीं होना है तो बीसवा राउंड बता जा रहा है कि फाइनल होगा और ऐसे में ये बीजेपी की निरनायक बढ़त माना जा सकता है जाला कि अभी तक 37 पश्ट होने में थोड़ा और समय लगने की बात कही जा रही है अमरवारा का ये उप्चुनाव जहां पर अमरवारा की इस जंग में पहले इसे त्रिकोड ये मुकाबला बाना जा रहा रहा था लेकिन अब धीरे धीरे ये कमलेशा और धिरनशा के बीच मुकाबला होकर रह गया है क्योंकि दोनों ही पूरा जोर लगाए हुए और इनके पीछे दो बड़ी पार्टीयों का हाथ है एक तरफ जहां कमलेशा बारते जंटापार्टी के पथ्याशिया हैं वहीं धिरनशा कॉंग्रेस पार्टी के प्र पार्टी के प्रत्याशी कमलेश शाह जिनका कि 1747 वोटों से अंतर है वो आगे चल रहे हैं बहराला भी देखना होगा कि ये अंतर इस काउंटिंग के पूरा होने तक क्या बरकरार रह पाएगा बहराला भी कि इस्तितियों को देखें तो भारती जंता पार्टी के 47 वोटों की बहत है और 20 वे राउंड की ये काउंटिंग जारी है अलकि काउंटिंग 20 वे राउंड की जारी है लेकिन काउंटिंग फिलाल रुकी हुई है और ऐसे में काउंटिंग का रुका होना क्योंकि दो एवियम खराब बताई जारी है आखरी राउंड में बीजे प का जो मसला है वो कॉंग्रेस के जो एजेंट है महां के मदगना के अभी करता जो है उनका कहना था कि अचानक से जब उसे चालू किया गया तो उसका डिस्प्ले नहीं देख रहा था जिस वज़े से इन्होंने आपती दर्ज की दो एवी एम के ऐसे मामले सामने आहें जिनका दोनों का डिस्प्ले दिखाई नहीं पड़ रहा था इस बात को लेकर के कांग्रेस ng ने आपती दर्ज की है कांग्रेस के जो मदगना केंदर ऑस के वारें से देख रहे थे वह बापत मंग्णना केड़र में पहुंचे हैं और मगध्णना केंडिकर के बाहर इस बात को लेकर आपत्ती द्रज करा रहा है कि नहीं कहीं नहीं हो यहीं यहीं वज़ सारी अपत्ति द्रज करा हैं शर्च करा चुक् fellow कि अब कांटिंग अभी 20 की रूइं है बिल्कुल देखिया अभी 20 वे कांटिंग रुक्पी हुई है किसी तरह की कोई अधिकारिक गोश्टना नहीं की गई है 19 की गोश्टना के बाद यहां पर किसी तरह की बीस्वे कानुमान है वो लाग थारा गाणे जा रहा है जो क्या कर रहा है चौनामायोग। बनी हुई और अब वीवी पैट से काउंटिंग होगी इस बीच एक बड़ी खबर अमर्वारा में बीजेपी को मिली इस निर्णायक बढ़त के बाद अभी तक विजल्ट जो डिक्लियर होने में एक अडचन आ रही थी वो ये कि एवी एम खराब हो जाने के बाद अब वीवी पैट के माध्यम से आगे की काउंटिंग की जाएगी राजेश हमारे सेवगी रगातार हमारे साथ मौझद राजेश अब क्या यही एक निरने लिया गया है कि वीवीपेट से काउंटिंग संपन और क्या दोनों ही प्रक्षिराजी है इस बात के लिए? वीवीपेट से काउंटिंग में बैलेट पेपर जैसे काउंटिंग होना है अलग अलग परचिया चाटी जाएगी उसके बाद बंडल बनाए जाएंगे उसके बाद क्राउंटिंग होगी ये जो है तकरीवन दो से तीन गंटे का तमयर और लग सकता है हाला कि अभी प्रशासन ने आधिकारी गोष्टना बाहर आकर नहीं किया कि क्या पीतर चल रहा है और क्या निर्णा लिया गया है किन ख्षेत्रों की EVM मशीन्स हैं ये जहां पर इन्हें वोटिंग के दौरा ने इस्तिमाल किया गया था वो कौन से ख्षेत्र हैं जहां की वोटिंग की काउंटिंग अभी रह गई है ये देखिये हमारी जो जानकारी है जिस तरीके से भाजपा के नेताओं से और कौंग्रिस के नेताओं से हमारी बात चीत हुई है उनका कहना है कि जिस बूस्ट की ये मशीने हैं वो अमरबारा की ग्रामीन इलाके हैं और ग्रामीन इलाकों से भाजपा को बड़त मिल रही है इस वज़े से वो निश्चिंत हैं बीजेपी के लोग और ये जो मशीन है ये ग्रामीन इलाकों की तकरीवन साथ मशीनों की काउं जानकारी मिली कि कितना समय लग सकता है? ये देखे इस मामले में किसी तरह की कोई जानकारी देने तयार नहीं है प्रशास्तिक अधिकारियों से चुकि वो भीतर है इस वज़े से कोई अधिकारिक बयान उनका सामने नहीं आया है ये जरूर है कॉंग्रेस के नेता जरूर ये बता रहे हैं कि ये जूरा मामला वीवी पैट पर आके रोका हुआ है बाजबा के नेताओं ने इस पर सेहमती दी है लेकिन अधिकारिक तोर पर इसकी पुस्तिक अधिकारियों ने अभी तक नहीं की है परिसितियां क्या कहरें राज़िश कब तक ये काउंटिंग संपन हो सकेगी तक अभी पिछले एक गंटे के लगबग समय होने आया है जब ये काउंटिंग रोकी गई है अगर वीवी पैट से गिंती होती है तो ये माना जा रहा है कि एक से देड़ गंटे का समय और लग जाएगा और ऐसे हालात में तकरीबन तीन बजे का समय हो सकता है कि फाइनल रिजल्ट सामने आए प्रशासन के अधिकारी भी यही मान रहे हैं कि तकरीबन तीन बजे तक फाइनल रिजल्ट वो गोशिद कर देंगे निरनायक बढ़त की बात कही जा रही है 1747 के आसपास वोटों की बढ़त बीजे पी ने अब तक बनाई हुई है अकाउंटिंग रुकने तक कितनी बढ़त थी क्या है डिटेल्स ये देखिए बीजे पी निरनायक बढ़त पे सब आ गई थी गमले शा जो है वो निरनायक बढ़त थे तो कि दो ईबीएम रुकी हुई है तो उसमें कोई बहुत ज्यादा ऐसे मैं शूरो हो गई है शैलेंडर मिठाइया आ गए तैंदाइने मिठाइया भी आ गई है तुरुक्टतела जो भी एक और जो जग्दिस दिवडा वो भी पहुंचने वाले हैं बीजीपी के कुछ लोग हमारा साथ मौधियों से बात करेंगे मैं आधकारे गोशना हुई नहीं है लेकिन जश्ट की तैयारी है पूरी जी विलकुल आप देख सकते हैं हमारा जो पूरा कारियाला है वो भगमा मैं हो गया है और जैसा कि हमने कहा था कि हम कमल मैं करके रहेंगे मद्धिप्रदेश को तो मद्ध्य प्रदेश को कमल मैं करने में हमारे भारतिय जंता पार्टी का प्रत्य एक कारिकरता प्रत्य जो हमारा संगठन है वो सब लगे हुए हैं और प्रति बद्धता और सनलगनिता के साथ भारतिय जंता पार्टी को हमने लोकसभा विधानसभा और अमरवारा उप्च सब्सक्राइब कर लिए उनके तमाम नेताओं के आप बयान देख लिए कि राली कर रहे हैं प्रलाप कर रहे हैं क्योंकि उनकी सनातन को गाली देने वाली भावना हार गई है और जिस प्रकार से अधिवासी वर्क को सज ठक कर सत्ता पर काबिज रहे आज वो आधिवासी वर्क ने श्पस कर दिया ये जीत भी मद्यप्रदेश की जीत और देश की जीत प्रगती की पत पर आगे बाए और और भी कुछ भाजपागे लोग जोड़े हैं सर कितनी बड़ी जीत मानने बड़ा टफ मुकाबला माना जा रहा था कमलाज जी तमाम लो जीत पूरे प्रदेश के कौने कौने तक पहुंचेगी एक बड़ा संदेश है तो देखे तमाम जो लोग हैं वो साब तोर पर यह कह रहे हैं कि बीजेपी के बड़ी जीत है क्योंकि कमलनाथ का गड़ कहा जाता था और ता आप तवाम तैयारियां भी देखते हैं कार करता पहुंचने का जो सिल्सला है वो भी अब सुरू हो गया डिप्टी सीम भी यहां पहुंच चुके हैं और जल्दी लगबग दो बच के तीस मिट का आदकारिक समय दिया गया उस समय जो है अब जो है वो जीत कजशन जो है वो यहां पर मनाया जाएगा तो तमाम जो तैयारि ती और जिस तरीकिसे लगातार सुबह भी जब हमने डिप्टी सीम से बात की थी तो उन्होंने साब कहा था कि देखिए सुरूवाती रुजहान है आने देजिए लेकिन अंतियम परणाम जो है वो बीजेपी के पक्ष्म ही होगा और वही सिटियां जो है वो फिलहाल देख हलाकि अभी जे आदका